नमस्कार। अगर आपकी उम्र 18 से 25 के बीच में है तो जीवन में ये गलतियाँ कभी मत करना, वरना जीवन में ऐसे पछताओगे कि उसका पश्चाताप भी आप नहीं कर पाओगे। 18 से 25 की उम्र में आपको अपने करियर की सेटल करने की उम्र होती है। 18 से 25 की उम्र में कभी भी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के चक्कर में मत पड़ना। अगर आप लड़की हो तो बॉयफ्रेंड के चक्कर में मत पड़ना, और अगर आप लड़का हो तो गर्लफ्रेंड के चक्कर में मत पड़ना। यह उम्र आपके करियर को सेटल करने की होती है। अगर इस उम्र में अगर आप गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के चक्कर में पड़ गए तो आप अपने लक्ष्य को, आप अपने करियर को कैसे बनाओगे? जीवन में एक बात हमेशा ध्यान रखना, जब आप 30 प्लस हो जाओगे, जब आप 35 प्लस हो जाओगे तो कोई नहीं पूछेगा कि आपकी गर्लफ्रेंड है या नहीं है। सब यही पूछेंगे कितना कमाते हो, क्या स्टेटस मेंटेन करते हो, सब ये पूछेंगे। इसलिए आपके जीवन का यह दौर आपको सेटल करने का दौर होता है। एक दूसरे के लव के चक्कर में अपना करियर बर्बाद मत करना। जीवन में एक बात हमेशा याद रखना, प्यार और गरीबी साथ साथ नहीं चल सकती है। या तो प्यार ही चलेगा और या गरीबी ही चलेगी। जीवन में यह बात आप नोट कर लेना। जब तक आपका करियर सेटल नहीं होगा ना, तब तक आपका प्यार भी सेटल नहीं होगा। इसीलिए इस उम्र में गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के चक्कर में मत पड़ना। सेकंड, सोशल मीडिया से दूरी बना लेना। आप इस उम्र में आप स्टूडेंट की उम्र होती है, आपकी पढ़ने की उम्र होती है, लेकिन इस टाइम में लोग क्या कर रहे हैं, इंस्टाग्राम चला रहे हैं, फेसबुक चला रहे हैं, व्हाट्सअप चला रहे हैं। इंस्टाग्राम पर अपनी डीपी अपडेट करते हैं, व्हाट्सअप पर अपने स्टेटस अपडेट करते हैं। एक बात बताइए मुझे, क्या आप पढ़ाई कर रहे हो ना, तो ये इंस्टाग्राम आपके कहीं यूज आता है आपकी पढ़ाई में? ये व्हाट्सअप कहीं यूज आता है आपकी पढ़ाई में? नो, नेवर। तो आप इसमें अपना टाइम वेस्ट क्यों कर रहे हो? व्हाट्सएप पर आप अपना स्टेटस लगाते हो, 5 मिनट बाद आप चेक करते हो, अरे यार किसने देखा, देखने के बाद 5 मिनट वापस देखते हो किसने कमेंट किया, और जब कमेंट नहीं आते हो तो दुखी होते हो, फिर वापस अपनी डीपी चेंज करते हो, देखते हो कितने जो, आ हा हा, अब तो इतने जनों ने देखा, अरे वाह अब कमेंट आए। What is this? ये सब करने से क्या होगा? क्या ये करने से आपके एग्जाम में नंबर ज्यादा आ जाएंगे? No, never.
तो फिर आप अपना टाइम इसमें वेस्ट क्यों करते हो? अगर आपको अपना करियर सेटल करना है ना इस उम्र में, तो सोशल मीडिया पर अपने अकाउंट डिलीट कर देना, तभी आप कुछ कर पाओगे। ये सब चीज़ क्या करती है? आपका ध्यान भटकाती है। सोशल मीडिया आपको पढ़ाई से दूर ले जाती है, इसलिए सोशल मीडिया से दूर चले जाना अगर आपको जीवन में कुछ करना है तो। थर्ड, टाइम वेस्ट मत करना इस उम्र में। इस उम्र में अगर आपने टाइम वेस्ट कर दिया ना, तो यह करियर बनाने का टाइम होता है और यह टाइम फिर वापस कभी नहीं आएगा। आपको अपने दोस्तों के साथ में घूमना, इंजॉय करना, मौज मस्ती करना, ये समय नहीं है। यह समय आपके करियर को सेटल करने का है। आप 35 के बाद, 30 के बाद में जब आपका करियर सेटल हो जाए, आप खूब मस्ती करना, खूब मौज करना, कोई नहीं रोकेगा आपको। आप अभी मौज मस्ती करोगे ना तो आप अपने पिताजी के पैसों से मौज मस्ती करोगे इस उम्र में, आपको उस पैसे की वैल्यू पता नहीं चलेगी। इसलिए अपने पिताजी जो भी पैसे देते हैं ना, उसको पढ़ाई में लगाएं, इसको करियर को सेटल करने में लगाएं। और ये समय चला गया ना तो ये समय आपको जीवन में कभी दोबारा नहीं आएगा। फोर्थ, फ्यूचर के बारे में ना सोचना। इस उम्र में बहुत सारे क्या सोचते, अरे यार अभी तो बहुत उम्र पड़ी है फ्यूचर को सेटल करने की, अभी तो मौज मस्ती करने के दिन है, अभी तो घूमने फिरने के दिन है। यह आपकी सबसे बड़ी गलतफहमी है, याद रखना जीवन में। कभी भी ऐसा मत सोचना कि मेरे पास बहुत सारा टाइम है अपने फ्यूचर को सेटल करने के लिए, अपने करियर को सेटल करने के लिए। यह आपकी सबसे बड़ी गलतफहमी होगी। अपने समय को, एक एक पल को बचाएं और अपने करियर को सेटल करने में लगाएं, वरना ये जब ये समय निकल गया ना तो आपको सिर्फ और सिर्फ पछताना पड़ेगा। फिफ्थ, इंसान की इस उम्र में अनंत ऊर्जा, उत्साह और उमंग और जोश होता है। इस उम्र में आप डबल काम कर सकते हो, क्योंकि इस उम्र में सबसे ज़्यादा ऊर्जा और उत्साह और उमंग होता है। तो ये जो समय होता है ना, इसको वेस्ट ना जाया करें। 35 के बाद में ये ऐसी ऊर्जा, ऐसा उत्साह और ऐसा उमंग नहीं रहेगा जैसा इस उम्र में रहता है 18 से 25 के बीच में। तो अपने ऊर्जा, अपने उत्साह और उससे और अपने उमंग को अपने करियर को सेटल करने में लगाएं, तभी आप जीवन में आगे बढ़ पाओगे। इसलिए ये ध्यान रखना हमेशा कि 18 से 25 की उम्र में ये गलतियां कभी मत करना, वरना आपको बहुत पछताना पड़ेगा।